दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel UPSC prime time पर। पिछले वीडियो में हम भारत की मिट्टियों पर चर्चा कर चुके हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों की विशेषताओं के बारे में। दोस्तों, मिट्टियों का चैप्टर स्टैटिक ज्योग्राफी का हिस्सा है। ऐसे में इससे जब भी प्रश्न पूछे जाएँगे, रिपीट होकर के ही पूछे जाएँगे। मैंने यहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कलेक्ट करके रख दिया है और इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं और रिपीट करके याद कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपका एक नंबर परीक्षाओं में पक्का हो जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। काफ़ी सारे लोगों ने पिछले वीडियो में कमेंट किया था कि सर जहाँ पे ज़रूरी हो वहाँ पे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया करिए ताकि हम लोगों को समझने में आसानी रहा करे, क्योंकि जो लोग प्रॉपर हिंदी मीडियम के नहीं हैं उन्हें पूरी हिंदी समझने में प्रॉब्लम आ रही थी। तो जहाँ पे मुझे ज़रूरी लगेगा मैं उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करता हुआ भी चलूँगा। मृदा विज्ञान पीडोलॉजी कहलाता है। पहले सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने रखे हुए हैं। जो स्टडी ऑफ सॉइल है इट कॉल्ड पीडोलॉजी. तो जो मृदा विज्ञान है पीडोलॉजी कहलाता है। यूनाइटेड नेशंस ने वर्ष 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया था, वर्ष 2015 को, यानी कि जो यूनाइटेड नेशंस है उसने ईयर 2015 को घोषित किया था, अनाउंस किया था। क्या घोषित किया था कि इंटरनेशनल सॉइल ईयर उसको घोषित किया था। जैसे रिक्टर स्केल होता है जहाँ पे हम लोग भूकंप मापते हैं, वैसे ही जो पीएच स्केल होता है, पैमाना होता है, वहाँ पर हम मापते हैं किसी चीज़ को, अम्लीयता को, क्षारीयता को और उदासीनता को। यदि रिक्टर स्केल पर उसका मान ज़्यादा होता है तो उसी तरीके से उसमें क्या होता है, भूकंप की तीव्रता ज़्यादा होती है। उसी भांति से जो पीएच स्केल होता है वहाँ पर जितना ज़्यादा पीएच मान होता है उतना ही उस चीज़ को हम क्षारीय कहते हैं, और उसका पीएच मान जितना कम होता है उसको उतना ही हम अम्लीय कहते हैं। जो सात है, सात को न्यूट्रल कहते हैं, उदासीन कहते हैं। यानी कि यदि पीएच स्केल पर किसी लिक्विड का या सॉलिड का जो रीडिंग है वो सेवन है तो उसको हम लोग कहेंगे कि ये न्यूट्रल है, उदासीन है। तो एक से छः पीएच मान वाली मिट्टी को अम्लीय मिट्टी कहते हैं। यानी कि अम्लीय मान जितना उसका जो पीएच मान है वह कम होगा, वह उतनी ही ज़्यादा अम्लीय होगी। यानी कि एक जो है वह सबसे ज़्यादा अम्लीय मिट्टी है और छः जो है वो फिर कम, सबसे कम अम्लीय मिट्टी है और सात पर आकर के न्यूट्रल हो जाएगी। आठ से चौदह पीएच मान वाली मृदा को क्षारीय मिट्टी कहा जाता है। तो यहाँ पे हम ये चीज़ समझ जाना चाहिए हमें कि तीन प्रकार की मिट्टी होती है, अम्लीय मिट्टी है, क्षारीय मिट्टी है और उदासीन मिट्टी है, न्यूट्रल मिट्टी है। तो एक से छः पीएच मान अम्लीय मिट्टी, सात पीएच मान उदासीन मिट्टी, न्यूट्रल मिट्टी और आठ से चौदह पीएच मान क्षारीय मिट्टी। अब बात कर लेते हैं, हाँ, फाइव दिसंबर 2016 को पूरे वर्ल्ड में मनाया गया, क्या मनाया गया? सॉइल डे मनाया गया, मृदा दिवस मनाया गया। पाँच दिसंबर 2016 को संपूर्ण विश्व में मृदा दिवस मनाया गया। तब से हम पाँच दिसंबर को हमेशा से पूरे दुनिया में ये मृदा दिवस मनाते हैं। हम भी अपने यहाँ पे सॉइल डे मनाते हैं फाइव दिसंबर को। अब बात कर लेते हैं मिट्टियों के बारे में, उनकी विशेषताओं के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं जलोढ़ मिट्टी, दोमट मिट्टी। दोस्तों, आज मैंने इंस्टाग्राम पर वहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा भी था कि भारत में कौन सी मिट्टी है जिसका प्रतिशत सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। मैक्सिमम आप द लोगों ने सही आंसर किया है, लेकिन मैंने एक दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि केरल में काजू की फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी पाई जाती है, उसमें मैक्सिमम आप द लोगों के आंसर्स गलत थे। तो अगर आपने पिछला वीडियो देखा होता तो आप समझ जाते, मैंने उस फैक्ट को यहाँ पे कंसीडर कर लिया है। जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी की सबसे पहली विशेषता यह है कि वह भारत के सर्वाधिक एरिया में फैली हुई मिट्टी है। करीब करीब 40% एरिया पूरे भारत के क्षेत्रफल का अगर हम लगाएँ तो वो जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है। यानी कि जो जलोढ़ मिट्टी है, ये दोमट मिट्टी है, यह भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाती है। क्वेश्चन कम से कम दो से तीन बार रिपीट हुआ है सेम शब्दों में, वैसे के वैसे। जलोढ़ मिट्टी के गठन में बलुई दोमट चिकनी मिट्टी से इसका गठन होता है। इस मिट्टी में पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना, जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, यदि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो अब परीक्षाओं में सीधे प्रश्न यही पूछा जाता है कि इस मिट्टी में कौन से तत्व की प्रचुरता पाई जाती है, या यह पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा तत्व इस मिट्टी में नहीं पाया जाता है या कम मात्रा में पाया जाता है। तो यदि आपको बहुलता पता होगी तो आप कमी वाले फैक्टर को समझ सकते हैं। तो इसमें क्या क्या ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है? फास्फोरिक अम्ल पाया जाता है, फास्फोरिक एसिड पाया जाता है, चूना पाया जाता है, जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, इनफ क्वांटिटी में पाए जाते हैं, लेकिन इनमें नाइट्रोजन और ह्यूमस तत्वों की कमी होती है। बलुई दोमट की जल धारण क्षमता सबसे कम होती है क्योंकि इसमें रेत के भारी कण पाए जाते हैं। जलोढ़ मिट्टी में चावल, गेहूँ, गन्ना, जूट, कपास, तिलहन, फल और सब्जियों की कृषि बहुत अच्छे तरीके से होती है। जल धारण की क्षमता इसमें हालाँकि कम होती है, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो फास्फोरिक अम्ल है और जो जैविक पदार्थ है वो प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग काली मिट्टी की, यानी कि ब्लैक सॉइल की। भारत में काली मिट्टी का विकास और निर्माण ज्वालामुखी विस्फोटों से निकले लावा के ठंडे होने के उपरांत बेसाल्ट लावा के अपक्षय, अपक्षय का मतलब होता है विघटन होना, इससे हुआ है, इसीलिए इसे लावा मिट्टी भी कहते हैं। रासायनिक दृष्टि से काली मृदा में लोहा, सोना, calcium carbonate, potash, aluminium, magnesium carbonate प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैविक पदार्थों की इसमें कमी होती है। देखिए यहाँ पे क्या अंतर है, काली मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी में क्या अंतर है? काली मिट्टी में जैविक पदार्थों की कमी पाई जाती है, जबकि जो जलोढ़ मिट्टी थी उसमें जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते थे। काली मिट्टी एक लंबी अवधि तक काली मिट्टी में नमी बनी रहती है। एक सिंपल फैक्ट में अगर आप याद करें तो काली मिट्टी में जल धारण की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, जल वहन करने की क्षमता, वाटर को अपने अंदर बचा करके रखने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है काली मिट्टी में। काली मिट्टी का जो काला रंग होता है, ये क्वेश्चन बीसों बार पूछा गया है, एसएससी की परीक्षाओं में बहुत बार पूछा गया है, यह क्वेश्चन साइंस का भी ये क्वेश्चन बन जाता है। काली मिट्टी का काला रंग क्यों दिखाई पड़ता है? क्योंकि टिटेनी फेरस जो मैग्नेटाइट है और जीवांश की उपस्थिति, दो चीज़ों के कारण। क्या है? टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट और जीवांश, इनकी उपस्थिति के कारण इसका रंग कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट। काली मृदा कपास के लिए उचित समझी जाती है, इसीलिए इसे काली कपासी मृदा कहते हैं। इनका विस्तार कहाँ कहाँ है मैं सब आपको मैपिंग वाले सेक्शन में पूरा बता चुका हूँ। महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटक में कहाँ कहाँ तक है इनका विस्तार सब बता चुका हूँ। लाल और पीली मृदा यानी कि रेड एंड येलो सॉइल, वो लाल और पीली मृदा एक ही मिट्टी होती है, अलग अलग मिट्टी नहीं होती है, बस होता सिर्फ इतना है, क्या होता है बता दे रहा हूँ। इसमें लोहा और सिलिका की प्रधानता होती है, यानी कि इसमें जो आयरन है वो और जो सिलिका है वो एकदम इनफ मात्रा में पाए जाते हैं, इनफ क्वांटिटी में पाए जाते हैं। इस मृदा का लाल रंग किसके कारण होता है? आयरन ऑक्साइड के कारण होता है, लौह ऑक्साइड के कारण होता है। लेकिन जलयोजित रूप में यह पीली दिखाई पड़ती है, इसका रंग ओरिजिनली लाल होता है, लेकिन जब यह पानी में मिल जाती है तो पीले रंग की दिखाई पड़ने लगती है, इसीलिए इसी मृदा को लाल और पीली मृदा कहा जाता है। यह मृदा किस प्रकार की होती है? अम्लीय प्रकार की होती है, यानी कि वन से सिक्स के बीच में इसका मान होता है, क्योंकि सेवन पे आते ही ये क्या हो जाएगी? न्यूट्रल हो जाएगी, उदासीन हो जाएगी। इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होती है। देखिए वहाँ पे क्या था, जलोढ़ मिट्टी में बढ़िया मात्रा में पाया जाता था, लेकिन लाल और पीली मिट्टी में नहीं। लेटेराइट मिट्टी, इसमें आयरन और सिलिका की क्या होती है? बहुलता होती है। इसमें लोहा और सिलिका की थी और इसमें क्या है? आयरन एंड सिलिका की बहुलता है। गहरी लाल लेटेराइट में लौह ऑक्साइड और पोटास की बहुलता पाई जाती है लेटेराइट मिट्टी में। इसकी उर्वरता कम होती है। लेटेराइट मृदा का लाल रंग लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। दोस्तों जो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि केरल में कौन सी मिट्टी है जिसमें सबसे ज़्यादा काजू की फसल के लिए, तो वो लाल और पीली मिट्टी, यही मिट्टी है जो काम आती है काजू की फसल में। इसकी उर्वरता सबसे कम होती है किसकी? लेटेराइट मिट्टी की। लेटेराइट मृदा का लाल रंग किसके कारण होता है? आयरन के ऑक्साइड्स के कारण होता है, लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। यह मिट्टियाँ सामान्यतः लोहे और एल्युमिनियम से समृद्ध होती हैं, जबकि इनमें नाइट्रोजन, चूना और जैविक पदार्थों की कमी होती है, इसीलिए इनकी उर्वरता क्या होती है? कम होती है, क्योंकि जहाँ नाइट्रोजन नहीं होगा, चूना और जैविक पदार्थ नहीं होंगे, वहाँ पे उनकी उर्वरता कम होगी। पीट मृदा बहुत इंपॉर्टेंट होती है धान की खेती के लिए। यह मृदा काली, भारी और अम्लीय होती है, यानी कि ये भी क्या है, पीएच स्केल पे वन टू सिक्स के बीच में, जिनमें लवण और जैव पदार्थों की अधिकता परंतु फास्फेट और पोटास की कमी देखी जाती है। फास्फेट, फास्फेट और पोटास की क्या देखी जाती है? कमी देखी जाती है। तो लवण और जैव पदार्थ बहुत मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन फास्फेट नहीं होता और पोटाश नहीं होता। यह धान की खेती के लिए उपयुक्त मृदा है। कौन सी मृदा? पीट में मृदा। कृषि विज्ञान के भी क्वेश्चन है, साइंस का भी क्वेश्चन है, जियोग्राफी का भी क्वेश्चन है। देख लीजिए तीन जगह से कोरिलेट हो रहा है क्वेश्चन, ऐसे ही ज़्यादातर पूछे जाते हैं। इस मृदा में जैव पदार्थों की मात्रा 30 से 40 प्रतिशत के आसपास में होती है पीट मृदा में। तो ये वीडियो हो गया है ख़त्म, इसको एक बार रिवाइव कर लेते हैं फटाफट। मिट्टियों की विशेषताओं पे आज हमने चर्चा की, यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी की विशेषताओं पे बात की, काली मिट्टी पर बात की कि कपासी मिट्टी से क्यों कहते हैं जल धारण की क्षमता अधिक होती है, लाल और पीली मिट्टी केरल में काजू की फसल के लिए इंपॉर्टेंट है। लेटेराइट मृदा पे हमने बात की और पीट मृदा पे बात की जो धान की खेती के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करो, कमेंट करके हमें बताओ, और अगर व्हाट्सअप से जुड़ना चाहते हो या टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हो, इंस्टाग्राम फेसबुक से जुड़ना चाहते हो तो हमें कमेंट करके मैसेज करो और बताओ कि वीडियो कैसा लगा। Thank you, thank you so much.